आज हम सूरुदास के ब्रहमर गीत की प्रिक्ष वपीगी तोड़ा परसन देखेंगे इसमें आपके एक वैख्या अनिवारिय है एक वैख्या आएगी वो परसन आएगे वैख्या देखो उधो अखिया अती अनुरागी एक टग मग जोवती अरूरोवती भूले हूँ पलने लागी बिना पावस पावसरित आई देखत बिदमान उधो धो कहा कियो चाहत हो चाड़त निरस ग्यान सुनो प्रिय सका श्याम संदर के जानत सकल शुभाव जैसे मिले सुर्व प्रबु हमको सोक चुकर हूँ उपाई जब वगा स्री कृष्ण अपने मित्र उधो को ब्रज में ग्यान का उप्देश देने के लिए भेजते हैं जैसे ही उधो गोप्यों को अपने ग्यान का उप्देश देते हैं कि आपको स्री कृष्ण को भूल कर प्रमात्मा को याद करना चाहिए आपको योग साधना के मायद्यम से अपने प्रमात्मा को प्राप्ति करके अपनी जीवन को सार्थक बनाना चाहिए और कृष्ण को आपको भूल जाना चाहिए इसके उतर में गोबिया उधव से कहती है उधव हे उधव अधिया अतिनूरागी ये हमारी आख्या तो बहुत ही प्रेम का अनुसरन करने वादी है और प्रेम के रस्मी भीगी हुई है एक टक मग जोवती ये है स्रीकृष्ण की एक टक यानि बिना पलक जब कहे स्रीकृष्ण की प्रतिक्षा करती रहती है और रोती रहती है भूले हूँ पल ने लागी भूल से भी एक पल भी यह नहीं जपकती है बोले हूँ बोले से भी पल ख्रण नहीं लागी यानि नहीं जपकती है इन्हें दोनों जो पल के हैं वो मिलन नहीं होता है उनका हरधार्ध हर श्रण स्रीक्रशन का रास्ता देखती रहती है और रोती रहती है अब रोने से क्या होगा बिन पावस पावस रितु आई अरे बिना वर्सा रितु के ही बिना वर्सा के ही वर्सा रितु आ गई है कैसे रोती रहती है तो उनकी आखों से अस्रुधारा बहती रहती है आई देखत विद्यमान आकर शाक्षा थी तुम देख लो विद्यमान यानि विद्यमान अरे तुम साख्षाथी देख लो, प्रतक्षी देख लो, देखो हमारी आखी है न एक टक्ष्रीक्षन की रहा को देख रही है उसकी प्रतक्ष्या में शन बर्वी एक बई ये पलक नहीं जफकार है और इनसे अस्रुधरा प्रवाहित होती रहती है अस्रुधरा प्रवाहित हो रही है तो ऐसा लग रहा है जैसे बारिश आ रही है बारिश आ रही है तो ऐसा लगता है क्या वर्सारीतु का मोसम है अब तो कहां कियो चाहतो अब ओर तुमे क्या चाहिए छाड़ तु नीरस ग् सुन प्रिये तुम चूला है जैसे क्रिश्न कम भाव Everyone although इसका है थैसा क्रिशन का स्रीक्रिशन का सब्या सब्सक्राइब सब्सक्राइब जानता नहीं सकतो है मैं तुम जानते हो जिसे मिल ये सुर्वพ्रबू हम को हे उद्धु जैसे फिरिशन हम को मिल जाए सूर्दास गोप्यू के माध्यम से कहते हैं कि हे उधव जैसे कृष्ण हमको मिल जाए वह प्रभू हमको मिल जाए सो कच्छु करो उपाई ऐसा ही कोई उपाई करो अब व्याख्याप अपने साब से लिखने ना संकीत संदर्व कितने ही यूडियो आपको डाल र श्रिक्ष्ण के प्रति इसमें प्रकट कर रहे हैं दूसरा देखो उधो मन नहीं दस बीस एक हूँ तो सो गयो हरी की शंग को आरादे तु ईज भई अतिसी थिल सबे माध्याव बिनू जथा देह बिनू सीस स्वांसा अठकी रह आसा लगी जेवही कोटी बरिश तुम तो सखा शाम सुंदर के सकल जोग के इस सूरदाच रशी की बतिया पूर भी मने जगदी से ये भी वही श्रिक्ष्ण की एक निश्टा को इंगित कर रही है उधो मन नहीं दस बीस अब यहाँ पर जब उधो उनको ग्यान देता है कि आपको अपने मन में प्रमात्मा के आराध करने चाहिए और उस इस्ष्षर की अराधना करने चाहिए जो आपके मन में है अब इस मन में आपको उस ब्रह्मा को और गोचर आगम ब्रह्मा को जो है श्मर्ण करना चीए इस एक मन में तब इसका उत्तर देती हुए गोपया क्या कहती है हमारे पास में 10-20 मन नहीं है एक हूँ तो सो गयो हरी शंग हमारे पास में तो एक ही मन था और वो भी हरी के साथ में स्रीकृष्णी के साथ में चला गया को आरादे तो 20 और अब तो को यानि किस से आरादे आराधना तो तुम इस इश्वर की अब तुम कोणशे इश्वर के अराधन करने की बात कर रहे हो और तार्थ हमारे रधे में तो स्रीकृष्ण रोप इश्वर थे और वो है हमारे मन को ले गए अब तुम कोणशे इश्वर के अराधन करने की बात कर रहे हो भाई अतिस सीथिल सबे माघव भाई अतिसीतल सभी जो इंद्रिया है हमारी वो शिथिल हो गई है सबे माघव बिनू अधे को यह जो गुम है यह यहां नहीं लगगेगा सबे माघव बिनू यहां लगगेगा मैं देखने हूं यह से किसे आगया ठीक है भाई अतिसीतल हमारे मन के सारी इंद्रिया सबे माघव बिनू सभी माधू के बिना स्री कृष्ण के बिना स्री कृष्ण के बिना हमारी मन के सारी इच्छे सितल हो गई है सांत हो गई है अब किस प्रकाश इतल हो गई है जथा जैसे देहे शरीर बिनू बिना सीश यानी शीर जैसे देहे के बिना ये शीश का जो हस्तित्व है वैसे ही हमारा हमारी सारी इंद्रिय भी हमारा मन भी है ना माधों के बिना ऐसे सितल हो गया है स्वांसा अठकी रहे आसा लगी अब तो हमारी स्वांस भी उसी आस पर अठकी हुई है जी वही कोटी बरिशे करोडो बरसों के समान हम जी रहें उस आस पर अठकी हुई है कि स्रिक्षन कभी हम से मिलने के लिए आएंगे हमारी स्वास स्री कृष्ण के मिलन की आस पर ही अठकी हुई है और हमें हरक्षन करोडो बरस के समान प्रतित हो रहा है तुम तो सखा शाम सुन्दर के तुम तो स्री कृष्ण के सखा होना सुन्दर कृष्ण के सखा होना सखल जोग के इस सारे जो करने योग्य जो काम है उनको तुम सभी प्रकार से पहचानते हो इस वर इस वर सरवग्य सभी कार्यों को जानने वाला सूर्दास रशी की बत्तियां सूर्दास कहते है हमारा मनतु पहले वाले जगदीज स्रीकृषन से ही रश की बाते करने की इच्छा रखता है अब यहां सूर्दास गूप्यों के माध्यम से अपना प्रेम परकट कर रहे हैं इस वर के लिए आगे देखो, बिनु गोपाल बेरीन भई कुँझे बिना स्रीकृषन के ये कुँझ ये उभून है वे हमें सत्रु से बेरी से प्रतित हो रहे हैं यह लता लगती अतीसीतल जब स्रीकृषन हमारे साथ में थे तब तो यह लताएं हमें सुक देने वाली शीतल प्रती थोद लगती थी भाई अब भाई विशम जुआल की पुझे अब जब स्रीकृष्ण हमें छोड़ कर चले गए तो यह विशम जहरीली उल्टी जुआलनी अगनी की पुझे निसम अब यह हमें अगनी की शमाद दुख देने वाली यह लगती है व्रता बहती जमुना व्यर्थ में ही यह यह यमुना नदी बहर रही है खग बोलते पक्षी बोलते हुए व्रता कमल पूल कमल के फूल खिलते हुए अली भावरे गुझे यह बहती हुई अमना और बोलते हुए पक्षी खिलते हुए फूल गुझते हुए भावरे यह सब हमें वेर्थ से प्रतीत होते हैं पवन पाने घनसार संजीवन ये पवन पानी कपू ये जो जीवन देने वाले सारे संजीवन ये जीवन देने वाले दधी सूत किरन भानू भाई भुन्जे किरन सूरे की किरने भी भानू भानू यानि सूरे किरने भाई हो गई है भुन्जे यानि हमको जलाने वाली जलाकर हमको सुखा देने वाली भुन्जे यानि जलाकर सुखा देने वाली ये पवन, पानी, कपूल जो सारे जीवन देने वाली ये सब है वो हमें सूर्य की किरनों के समान सुखा देने वाली अब प्रतीथ हो रही है अब सब्सक्राइब देने वाली लग रही है ए उदो कहियो मागव सो हे उदो जाकर माधव से कहना श्रीकृष्ण से कहना विर्ह बदन करी मारत लूंजे यह बदन अठार्थ यह तन हमारा तरीर हमें विर्हित होकर करी यह विर्ह बदन करी मारत लूंजे यह विर्ह तो हमारे सरीर को मारकर लूंजे यानि नश्ठ ही कर देगा सूरदास प्रभु को मग जोवत सूरदास कहते हैं कि स्रीकिष्ण की राह को देखते हुए अखिया भाई वरन जू गुंजे अखिया आखे भाई हो गई वरन रंग जू जिस प्रकार गुंजे यानि जैसे जो भुरान हमेशा गुंजाई मान रहता है उस प्रकार हमारी आखे हो गई है देख लो प्रशन आगे संदर प्रशन की वैख है विशेश आपको खुदू करना है देख लेना सूरदास एकावे में वासले रोड़ सरंगार रश के प्रमुकता है उधरन साहित इसपस्ट कीजिए ये तुम आगे वाली प्रशन देख लेना